हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है यूएन ग्रुप। इससे पहले साइक्लिक ग्रुप तक हम लास्ट वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। यूएन ग्रुप क्या होता है हमारा? The set of all natural number less than और equal to n which are coprime to n. मतलब एक ऐसे नंबर का सेट, यदि हमें एन का यू यूएन ग्रुप निकालना है तो हम एन या उससे कम वाले केवल वो वो नंबर लेंगे जिनका जीसीडी एन के साथ क्या है, वन, वन आए। कोप्राइम का मतलब ये होता है जिनका आपस में जीसीडी वन हो। कोई दो नंबर लें तो केवल, केवल एन तक के वो नंबर ले लेंगे जिनका जीसीडी एन के साथ वन आएगा, उससे मिलके जो सेट बनेगा उसे हम क्या कहते हैं, यूएन ग्रुप। जैसे कि हम you eight की वैल्यू निकाल लें, यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, एट। आ, एट या उससे कम वाले ऐसे नंबर ले लेंगे जो एट के साथ कोप्राइम हो, यानी कि जीसीडी वन आ रहा हो। वन का वन आता है, थ्री का वन आता है, फाइव का वन आता है, सेवन का वन आता है। अब बात करें इसके अलावा टू का टू आ जाएगा, फोर का फोर आ जाएगा, सिक्स का टू आ जाएगा और एट का हमारा एट आ जाएगा। तो इस वजह से हमारे ये जो ग्रुप एलिमेंट का सेट बना है इसे ही हम क्या कहते हैं, यूएन ग्रुप। अब इससे हम कुछ हम हमारी ग्रुप की प्रॉपर्टी को भी होल्ड करवाएंगे। One three five seven, one three five seven ये आपस में लिख लिया, इनका मल्टीप्लाई करा, कैलिस टेबल बना ली इनकी। तो हमारे वन से वन का वन हुआ, वन से थ्री का थ्री आ गया, वन से फाइव का फाइव आ गया, वन से सेवन का सेवन आ गया, थ्री से वन का थ्री आ गया, थ्री से थ्री का नाइन आ गया, पर नाइन सब बड़ा मैक्सिमम वैल्यू क्या, एट। तो नाइन, नाइन को यदि हम मतलब नाइन को यदि हम डिवाइड करें एट से तो रिमाइंडर कितना बचेगा, वन ही तो बचेगा, वो हमने यहाँ लिख दिया। अब थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन आ गया, फिफ्टीन को यदि एट से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, सेवन बचेगा, कि आठ एक बार जाएगा और सेवन बच जाएगा। अब थ्री को हम सेवन से डिवाइड करें तो ट्वेंटी वन आएगा, और ट्वेंटी वन को यदि हम एट से डिवाइड करें तो सिक्सटीन, फाइव रिमाइंडर रह जाएगा, तो यहाँ पर फाइव आ गया। इसी तरीके से फाइव का वन से करा फाइव आ गया, फाइव का थ्री से करा फिफ्टीन, फिफ्टीन को यदि हम एट से डिवाइड करेंगे तो सेवन रिमाइंडर आ जाएगा, एट वन जा एट हो जाएगा, तो हमारा सेवन रिमाइंडर आ गया। Fifty five into five twenty five, eight three जा ट्वेंटी फोर हो गया तो वन रिमाइंडर आ गया। Five into seven thirty five, thirty five का यदि हम एट से करेंगे एट फोर जा थर्टी टू तो थ्री रिमाइंडर आ गया। इसी तरीके से इसका बना लेंगे। अब यदि ये वाले जो नंबर है ऊपर वन थ्री फाइव सेवन के अलावा कोई और एलिमेंट नहीं आ रहे, वन थ्री फाइव सेवन के अलावा कोई और एलिमेंट नहीं आ रहे हैं, यदि हम सारे रो की बात करें, यहाँ पे वन थ्री फाइव सेवन के अलावा नहीं आ रहे ना, सबसे पहले हम ऊपर देखेंगे, ऊपर जो क्या वन थ्री फाइव सेवन, इसके अलावा नीचे देखेंगे, नीचे किसी भी रो में वन थ्री फाइव सेवन के अलावा कोई भी एलिमेंट नहीं आ रहे, तो वो सबसे पहली प्रॉपर्टी होल्ड कर जाएगी क्लोजर, तो यानी कि ये क्लोजर होगा। अब यदि कोई ग्रुप क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है तो वो एसोसिएटिव भी होता है, तो एसोसिएटिव डायरेक्ट यहाँ से हो जाएगी। अब बात करेंगे अब आइडेंटिटी की। आइडेंटिटी कैसे पता लगेगा, जैसे ये वन थ्री फाइव सेवन इस जैसा बिल्कुल इसी सीक्वेंस में यदि कोई नंबर किसी रो में बनना हो, उसके सामने वाला जो एलिमेंट होता है वो क्या हो जाता है, आइडेंटिटी एलिमेंट। तो फर्स्ट ही रो में वन थ्री फाइव सेवन इसी सीक्वेंस में नंबर बनना है, तो इसके सामने वाला एलिमेंट क्या हो गया, वन, हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट हो गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट इनवर्स की। इनवर्स कैसे पता करेंगे हम, जहां जहां हमारा वन है, क्योंकि आइडेंटिटी क्या है यहाँ पर वन है, जहां जहां हमारी आइडेंटिटी है उस पर गोला मार्क कर देंगे। जैसे हम उस पर सर्कल मार्क कर देंगे, सर्कल मार्क करने के बाद हमारा वन किस पर जा रहा है, वन पर जा रहा है, थ्री किस पर जा रहा है, थ्री पर जा रहा है, फाइव किस पर जा रहा है, फाइव पर जा रहा है, सेवन किस पर जा रहा है, सेवन पर। यानी कि हम ऐसे इमेज देखेंगे और ऊपर देखेंगे वो किस पर जा रहा है। यानी कि फाइव वन का इनवर्स वन है, थ्री का इनवर्स थ्री है, फाइव का इनवर्स फाइव है, सेवन का इनवर्स सेवन है। ठीक, तो ये हमारा कौन सी इनवर्स प्रॉपर्टी भी होल्ड कर गया। अब क्योंकि ये इनवर्स प्रॉपर्टी भी होल्ड कर गया, एक बात हमेशा ध्यान रखें, यदि किसी ग्रुप में एक भी ऐसा एलिमेंट आ जाए जो अपना सेल्फ इनवर्स रखता हो, ये सेल्फ इनवर्स ही तो है, वन की बात नहीं करेंगे, वन का तो आइडेंटिटी वन ही होगा, इसे हम छोड़ के चलेंगे, हम इसे नहीं भी निकालते, इसका जब भी वन आता, गोला भी नहीं की। थ्री फाइव सेवन का लगा सकता है, क्योंकि वन आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी का इनवर्स आइडेंटिटी होता है, वन का इनवर्स वन ही तो होता है, वन बाई वन वन। अब हम थ्री की बात करें, थ्री का क्योंकि इनवर्स थ्री आ रहा है, फाइव, तो यह हमारा थ्री हमारा सेल्फ इनवर्स हो जाएगा। फाइव का इनवर्स फाइव आ रहा है, फाइव भी सेल्फ इनवर्स हो जाएगा, सेवन का इनवर्स सेवन आ रहा है तो सेवन भी हमारा सेल्फ इनवर्स हो जाएगा। यदि हमारे किसी ग्रुप में एक भी एलिमेंट सेल्फ इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो वो हमारा ग्रुप क्या होता है, एबिलियन ग्रुप। यानी कि कम से कम एक एलिमेंट सेल्फ इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है तो वो हमारा ग्रुप क्या हो जाएगा, एबिलियन ग्रुप हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिख भी रखा है, ठीक। अब दूसरी चीज, क्या ये साइक्लिक होगा? यदि हम वन का ऑर्डर निकालें तो वन की पावर वन बार कर देंगे जब भी वन आ जाएगा। थ्री का ऑर्डर निकालें, थ्री थ्री या नाइन होता है, नाइन को यदि एट से डिवाइड करेंगे जब वन रिमाइंडर आएगा, यानी कि थ्री का ऑर्डर टू हो गया। फाइव की कितनी बार पावर करें, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव होता है, यानी कि पावर टू।
तो हमारा इसका भी ऑर्डर टू हो गया, सिमिलरली सेवन का भी ऑर्डर टू हो गया। और एक और चीज़ मैं बता दूं, जो एलिमेंट हमारी सेल्फ इनवर्स इमेज दिखाता है उसका हमेशा ऑर्डर क्या होता है, टू होता है। किस तरीके से ए इनवर्स इक्वल टू यदि हम ए बोल दें तो हम यदि इनवर्स को इधर ले जाएंगे तो A square equal to I तो हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर इक्वल टू आई हो रहा है, यानी कि इसका ऑर्डर टू है। तो जो भी एलिमेंट हमारा इनवर्स दिखाता है उसका ऑटोमेटिकली ऑर्डर क्या हो जाता है, टू हो जाता है। अब देखें इसमें किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर के बराबर नहीं है, यानी कि ये साइक्लिक ग्रुप नहीं दिखाता, यानी कि यूएन ग्रुप हमारा साइक्लिक ग्रुप नहीं होता है। ये एब्लियन ग्रुप तो हो सकता है पर साइक्लिक ग्रुप नहीं होगा। अब यूलर फाई फंक्शन कि हमारे कई बार क्वेश्चन आते हैं, phi function Euler phi function कैसे निकालेंगे। जनरली यूलर फाई फंक्शन की हेल्प से हम नंबर ऑफ अ जनरेटर निकालने हो या नंबर ऑफ अ यूनिट निकालनी हो तो हम यूलर फाई फंक्शन का यूज़ करते हैं। याद रखें नंबर ऑफ या तो जनरेटर पूछा गया हो हमसे किसी क्वेश्चन में या नंबर ऑफ अ यूनिट पूछा गया हो तो हम किसका यूज़ करेंगे, यूलर फाई फंक्शन का। तो हमारा 525, जैसे हमें 525 निकालना है, यानी कि Euler phi function of 25 निकालना है, तो यदि कोई हमारा फंक्शन सबसे पहले हम प्राइम फैक्टराइजेशन में तोड़ते हैं यूलर फाई फंक्शन निकालने के लिए। जैसे हमारा सिक्स है, हम सबसे पहले सिक्स का एग्जाम, तो इसे यदि इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे टू इंटू थ्री आएगा, तो हम करेंगे क्या, टू की पावर, क्योंकि यहाँ पर वन है, जितनी पावर आगे है उससे एक कम कर देंगे, यानी कि टू की पावर जीरो माइनस कर देंगे इंटू थ्री, थ्री की पावर यहाँ पर क्या है वन है, नेक्स्ट में माइनस करके थ्री की पावर जीरो कर देंगे, यानी कि एक पावर कम करनी है, यदि जरूरी नहीं यहाँ पे जीरो ही आएगा। यदि यहाँ पे थ्री की पावर टू होता तो यहाँ पे थ्री की पावर टू माइनस थ्री की पावर वन हो जाता है। ये नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखेंगे। तो टू की पावर वन है माइनस टू की पावर जीरो क्या आ जाएगा हमारा वन इंटू थ्री की पावर वन इंटू थ्री की पावर जीरो इंटू टू, यानी कि तीन और तीन में से एक गया दो, तो इक्वल टू टू आ गया इसका Euler phi function of five six का। यानी कि यहाँ पे हमारे सिक्स ऑर्डर का जो ग्रुप होगा उसमें दो जनरेटर होंगे। अब बात करें ट्वेंटी फाइव की, ठीक ट्वेंटी फाइव में क्या होगा हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो इसका फाइव का स्क्वायर आ जाएगा, इसके अलावा तो कोई और प्राइम फैक्टर आएगा नहीं। तो इसमें क्या करेंगे फाइव का, क्योंकि यहाँ पे पावर टू है तो माइनस कर देंगे फाइव की पावर एक, टू से एक कम यानी कि वन, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी फाइव का फाइव यूलर फाइव फंक्शन क्या आ जाएगा ट्वेंटी। तो इस तरीके से हम डायरेक्ट इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। अब बात करेंगे टो फंक्शन की। टो फंक्शन हमारा यूज किस लिए होता है, to find the number of a sub group और एंड डिवाइजर। यदि हमें किसी क्वेश्चन में नंबर ऑफ सब ग्रुप या नंबर ऑफ डिवाइजर पूछ लिया जाए, जैसे हमारा क्वेश्चन क्या आ जाए जेड ट्वेंटी फाइव आ जाए, तो जेड ट्वेंटी फाइव में हमसे क्या पूछ लिया जाए, कि इसके हमारे जनरेटर बताइए या यूनिट बताइए, तो हम ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। जेड ट्वेंटी फाइव में हमसे पूछ लिया जाए इसके सब ग्रुप बताइए, डिवाइजर बताइए, कितने डिवाइजर होंगे, मतलब कितने एलिमेंट होंगे थर्टी तक जो इसे डिवाइड करेंगे। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे ट्वेंटी फाइव के निकाल लेते हैं, फाइव का स्क्वायर आता है, तो फाइव का स्क्वायर जो आता है तो इसमें हम करते क्या है, ए की पावर पी है, यदि बी की पावर क्यू है और सी की पावर आर है, तो जो पावर है हम केवल उससे मतलब रखेंगे। यहाँ पे ए बी सी क्या है, प्राइम फैक्टर है, कोई और नहीं है, प्राइम नंबर है ये सभी। अब पी के यहाँ पे क्योंकि ए की पावर पी है तो पी प्लस वन कर देंगे, इंटू क्यू की बी की पावर क्यू है तो क्यू प्लस वन कर देंगे, आर की पावर सी की पावर आर है तो आर प्लस वन, यानी कि जो भी ए बी सी की प्राइम फैक्टर की वैल्यू पावर आ रही है उसे एक एक बढ़ा देंगे और उन सभी पावरों को जितने भी नंबर की प्राइम फैक्टर की पावर आई है मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा टो फंक्शन आ जाएगा। जब फाइव के स्क्वायर की बात करें तो टू प्लस वन कर देंगे, इसका हमारा टो फंक्शन क्या आ जाएगा थ्री, यानी कि ट्वेंटी फाइव में हमारे तीन ऐसे डिस्टिंक्ट एलिमेंट होंगे जो डिवाइड करेंगे, या तीन सब ग्रुप होंगे। अब टो एटीन की बात कर ले हम, टो एटीन का हमारा प्राइम फैक्टर क्या होगा, थ्री का square into two into one. अब ये प्राइम फैक्टर हो गया, इसकी पावर क्या है टू, तो टू प्लस वन, इसकी पावर क्या है वन, वन प्लस वन, इन आपस में मल्टीप्लाई कर दिया तो three into two equal to क्या आ गया हमारा सिक्स। तो इस तरीके से हम टो फंक्शन निकालते हैं, यानी कि नंबर ऑफ अ सब ग्रुप या डिवाइ-, डिवाइजर हम इस तरीके से निकालते हैं। और बात करें जनरेटर यूनिट की तो हम यूलर फाइव फंक्शन का यूज करेंगे। नेक्स्ट है हमारा सिमेट्रिक ग्रुप। परमुटेशन ग्रुप को हम कुछ नेक्स्ट कुछ वीडियो में लेंगे, उसके एक साथ सारे कंटेंट लाएंगे, इसमें कुछ कंटेंट मिस है। तो ट्रांसपोजिशन हमारा इसी से रिलेटेड होता है तो हम इसके साथ ही कंफर्म कवर करेंगे। अब बात करते हैं हम सिमेट्रिक ग्रुप। सबसे पहले हमारा बेसिकली CSIR NET में क्वेश्चन क्या बनता है, सिमेट्रिक ग्रुप में number of element group order N, कि किसी भी ऑर्डर एन के एस एन में नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होंगे। सिमेट्रिक ग्रुप हमारा एस एन ही तो होता है, इसमें हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होंगे। यदि आपको सिमेट्रिक ग्रुप से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप अपनी टेक्स्ट बुक्स को रिकमेंडेड कर सकते हैं मॉडर्न अलजेब्रा की, आपको यूट्यूब पर भी काफ़ी अच्छा कंटेंट, पर मैं आपको डायरेक्ट इसके क्वेश्चन बताऊंगा क्योंकि जनरली अभी तक इसमें सिमेट्रिक ग्रुप के डेफिनेशन से रिलेटेड कुछ नहीं आया, क्वेश्चन से रिलेटेड ही आया। और क्वेश्चन से रिलेटेड हमारे नंबर की number of element of order N के बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो हम बात करें S three group. S three group में ऑर्डर वन के एलिमेंट क्या होंगे, तो बेसिकली हम क्या करेंगे, एस थ्री में जो ये थ्री है इसे हम पार्टीशन करेंगे इसका, जैसे इसका किस किस तरीके से तोड़ सकते हैं, one plus one plus one. अब की बार क्या करेंगे, एक टू को इंट्रोड्यूस कर लेंगे, वन प्लस टू, नेक्स्ट क्या करेंगे थ्री। तो ये हमारे तीन पार्टीशन आ जाएंगे। अब जो ये हमारे पार्टीशन आए हैं इनका एलसीएम देखेंगे, इसका एलसीएम क्या आ रहा है? वन आ रहा है, यानी कि ये वन ऑर्डर के रेस्पेक्ट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट बताएगा। इसका एलसीएम क्या आ रहा है? टू आ रहा है, यानी कि टू ऑर्डर के रेस्पेक्ट में एलिमेंट बताएगा। इसका एलसीएम क्या आ रहा है? थ्री, यानी कि थ्री ऑर्डर के रेस्पेक्ट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट बताएगा। तो एस थ्री में वन ऑर्डर के नंबर ऑफ़ एलिमेंट का फॉर्मूला क्या होगा? सबसे पहले जितने हमारा ये एन है उसे फैक्टोरियल एन करके लिख देंगे, फैक्टोरियल थ्री अपॉन जो काम होगा अब नीचे होगा, ऊपर वाले तो फिक्स है, जो भी एन है उसे फैक्टोरियल एन कर दिया। नीचे क्या होगा? वन कितनी बार आ रहा है? तीन बार, तो वन की पावर क्यूब हो जाएगा इंटू फैक्टोरियल जितनी बार आ रहा है उतना फैक्टोरियल थ्री। तो ये जो हमारा आपस में सोल्व वो क्या आ जाएगा, वो क्या आ जाएगा? Number of element order one. अब number of element order two की बात करें, ऊपर तो फैक्टोरियल एन ही आएगा, इसे हम ऐसे ही लिख के छोड़ देते हैं। नीचे का हम काम करेंगे बेसिकली, नीचे क्या है? वन कितनी बार आ रहा है? वन बार, कि वन की power one into factorial one आएगा, क्योंकि उसकी वैल्यू वन होती है तो मैंने लिखा नहीं। नेक्स्ट आएगा टू कितनी बार आ रहा है? एक बार, तो टू की power one into factorial one, उन दोनों की वैल्यू वन होती है, मैंने थ्री तो इसमें खाली टू ही लिख दिया क्योंकि इसकी वैल्यू टू आएगी। तो फैक्टोरियल थ्री अपॉन टू को यदि हम सोल्व करेंगे तो हमारा थ्री आ जाएगा। इसी तरीके से हम order of a three, number of element of order three निकालेंगे तो ऊपर तो हम फैक्टोरियल एन लिख देंगे अपॉन तीन हमारा कितनी बार आ रहा है? एक बार, तो थ्री की power one upon into factorial one, तो यह इंटू थ्री आ जाएगा। इसका यदि हम फैक्टोरियल थ्री अपॉन थ्री को हम सोल्व करेंगे तो टू आ जाएगा। यानी कि number of element of order one one होगा, number of element order two हमारा थ्री होगा और number of element order three हमारा टू होगा। तो इस तरीके से हम किसी भी ऑर्डर एन के यदि वन ऑर्डर के पूछा जाए उसके एलिमेंट निकाल लेंगे, टू ऑर्डर के पूछा जाए उसके, थ्री ऑर्डर के, बस इस हमें इसमें पार्टीशन करना है। अब बात करते हैं जैसे एस एस फोर की। अब बात करें हम एस फोर ग्रुप की, एस फोर ग्रुप में भी हम पार्टीशन करेंगे फोर का, तो एक तो one plus one plus one हो जाएगा। अब इसमें क्या करेंगे, सभी जगह तो वन लेंगे, एक टू इंट्रोड्यूस कर लेंगे तो टू आ गया। अब एक और टू इंट्रोड्यूस कर लेंगे तो हमारे टू आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट, क्योंकि हमने टू तो इंट्रोड्यूस हो गया, अब हमें थ्री आना है, तो पहले सबसे पहले वन प्लस थ्री करेंगे। अब वन प्लस थ्री, क्योंकि वन प्लस तो थ्री आ गया, अब वन की जगह टू तो यूज़ कर ही नहीं सकते क्योंकि हमें चाहिए फोर हो जा हो जाएगा वो फाइव, तो अब खाली क्या आ जाएगा हमारा फोर। तो ये चार हमारे क्या आ जाएंगे पार्ट, ये सॉरी पांच हमारे पार्टीशन आ जाएंगे। अब इनके हम सब पार्टीशन के एलसीएम देखेंगे। फर्स्ट वाले पार्टीशन का एलसीएम क्या है वन, यानी कि वन ऑर्डर के एलिमेंट बताएगा। सेकंड वाले पार्टीशन का एलसीएम क्या है टू, यानी कि टू ऑर्डर के एलिमेंट बताएगा। थर्ड वाले पार्टीशन का भी एलसीएम क्या है टू, यानी कि ये भी टू के बताएगा। तो बेसिकली जब order of a two, number of element of order two पूछेगा तो हम इन दोनों के जो हमारी वैल्यू आएगी उसे ऐड कर लेंगे। तो याद रखें।
तीन के यदि ऑर्डर का इस पार्टीशन का एलसीएम क्या आ रहा है? थ्री, यानी कि थ्री ऑर्डर के बताएगा। नेक्स्ट का क्या आ रहा है? फोर, यानी कि फोर ऑर्डर के पार्टीशन को बताएगा। तो सबसे पहले हमें ये जज कर लेना है कौन कौन से पार्टीशन कौन कौन सा ऑर्डर बताएंगे। अब जैसे हम नंबर ऑफ एलिमेंट इसमें ऑर्डर टू बता देता हूँ मैं, क्योंकि और सब तो आपको समझ में आ गया होगा। ऑर्डर टू की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो फैक्टोरियल एन लिख लेंगे ऊपर, तो फैक्टोरियल एन अपॉन वन की पावर टू, वन कितनी बार आ रहा है? दो बार, वन की power two into factorial two, क्योंकि इसकी पावर दो है तो फैक्टोरियल दो हो गया। टू कितनी बार आ रहा है? वन बार, यानी कि टू की power one into factorial, factorial one की वैल्यू वन होती है तो वो हमने नेगलेक्ट कर लिया। तो ये हमारा क्या हो गया, factorial four upon factorial two into two, इसके इसे सोल्व करेंगे तो हमारा सिक्स आ जाएगा। अब बात करें इसकी, इसे फैक्टोरियल फोर अपॉन क्या हो जाएगा, टू का square into factorial two, two का स्क्वायर यानी कि दो हमारा दो बार आ रहा है तो टू की पावर टू हो गई और जो हमारी पावर है उसका फैक्टोरियल हो गया। इसे सोल्व करेंगे थ्री आ जाएगा। तो number of element order two की जब हम बात करेंगे तो वो क्या आएंगे, सिक्स प्लस थ्री, ये हमें याद रखना है, यानी कि नाइन ऑर्डर, नाइन एलिमेंट होंगे ऑफ ऑर्डर टू। ऑर्डर थ्री के हम सारे सिमिलरली निकालेंगे, वन की पावर वन आएगी इंटू फैक्टोरियल वन, थ्री की पावर वन इंटू फैक्टोरियल थ्री, और फैक्टोरियल वन, सॉरी थ्री की पावर वन और वन आ रहा है पावर तो इसका फैक्टोरियल वन आ जाएगा, तो फैक्टोरियल फोर अपॉन थ्री आएगा, वो क्या आ जाएगा हमारा एट। तो इस तरीके से हम हर एक ऑर्डर के एलिमेंट निकाल सकते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको डाउट हो तो आप कमेंट, कमेंट बॉक्स डाल सकते हैं, मैं और भी एग्जाम्पल अवेलेबल करवा के आपको समझा दूंगा। नेक्स्ट बात करते हैं डिहाइडर ग्रुप की। डिहाइडर ग्रुप में सबसे पहले नंबर ऑफ एलिमेंट पूछा जाए तो हम क्या भरेंगे, order of D N equal to two की power two into N, two की पावर एन नहीं टू इंटू एन, कि जितना भी हमारे एन है उसमें यदि दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो number, total number of element of D N group हमारे आ जाते हैं। अब मैं इसमें मेनली आपको ये बता दूं कि मैं थ्योरी में ज़्यादा नहीं जा रहा, क्योंकि एक तो मॉडर्न अलजेब्रा एक बोरिंग टॉपिक बन जाता है, ज़्यादा थ्योरी में भी जाते हैं तो मैं केवल उतना उतना पार्ट को कवर कर रहा हूँ जो CSIR NET के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है, जिसमें से अभी तक क्वेश्चन आए हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि आ सकते हैं, वो वो पॉइंट डिस्कस कर रहा हूँ। अदरवाइज हम थ्योरी में जाएंगे तो एक तो ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है तो बहुत ज़्यादा डिटेल में होता है, तो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग ये हो जाएगा, जिससे हमारा टॉपिक हो सकता है बोरिंग भी बदल जाए। तो नेक्स्ट हमारा डिहाइडर ग्रुप है। डिहाइडर ग्रुप में ऑर्डर ऑफ एलिमेंट हमने पता कर ही लिए। अब जैसे हमारा डी थ्री है, सबसे पहले हम इसे बनाएंगे कैसे, यहाँ पर सबसे पहले रो में ए लिखेंगे और ए स्क्वायर, हर जगह ए लिखना है। जैसे हम डी टू की भी बात करेंगे, ए लिखेंगे, ए स्क्वायर लिखेंगे, और जो इसकी वैल्यू है उसे बी की पावर एन के इक्वल रख देंगे। ए लिखा, ए स्क्वायर लिखा, इक्वल टू ई, जो हमारा ए स्क्वायर है ये इक्वल टू आइडेंटिटी के होगा, और ये इक्वल टू किसके हो जाएगा, बी की पावर क्यूब के। क्यूब क्यों आया, क्योंकि एन की वैल्यू यहाँ पर थ्री है, यदि डी टू होता तो बी स्क्वायर आ जाता। अब क्योंकि यहाँ पे बी क्यूब है तो इससे एक नंबर तक के सारे एलिमेंट लिखेंगे, यानी कि बी, बी स्क्वायर, ये दो एलिमेंट लिख देंगे हम यहाँ पर। तो हमारे यहाँ पे ये बी स्क्वायर है तो यहाँ पे बी आएगा खाली। यहाँ पे यदि बी क्यूब है तो बी और बी स्क्वायर दो आ जाएगा। यदि यहाँ पे बी की पावर फोर होता, फोर कब होता है, यदि डी फोर होता तो यहाँ पे क्या आता, B, B square, B cube हमारा, क्योंकि एक जो इसकी पावर है एक पावर कम तक यहाँ पर हम बी लिखते हैं। अब जितने जो भी हमारे यहाँ पर बी आए हैं उनका सबका बस ए से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि A into B, A into B square, ये सारे हमने एलिमेंट लिख दिए। ठीक, इसी तरीके से आप डी स्क्वायर की बात करें तो डी स्क्वायर में भी ऐसी होता है, क्योंकि एन की वैल्यू टू है तो यानी कि ए आएगा, A square equal to E आएगा, ये तो सब में आता, इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा बी का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू टू है। अब क्योंकि यहाँ पे बी का स्क्वायर आया वैल्यू टू, एन की वैल्यू टू होने की वजह से, तो हमारे जो इसके टू से एक कम पावर है वो सब लिख दी जाएगी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे खाली बी आएगा तो यहाँ पे खाली बी लिख दिया जाएगा। यदि बी पावर फोर होता है यहाँ पर तो B, B square, B cube तीनों आ जाता, या फाइव होता तो हमारा फोर तक आ जाता। तो इस तरीके से हम देखते हैं। तो ये हमारा क्या आ गया। अब हम क्या करेंगे, जो नीचे बी है उसका ए से एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ए भी आ जाएगा। तो मतलब जो ये नीचे वाली रो में एलिमेंट बन के सिंपली उसका ए से मल्टीप्लाई करके हम मिडिल रो बना लेते हैं। अब बात करें हम डी फोर की, तो डी फोर कैसे हमारा कंस्ट्रक्ट होगा कि हमारा सबसे पहले ए आएगा, comma A square equal to E equal to हमारा क्या आ जाएगा, एन की वैल्यू क्या है फोर, यानी कि बी की पावर फोर। अब क्योंकि यहाँ पे बी की वैल्यू पावर फोर है तो फोर से कम वाली सारी पावर आ जाएंगी, B, B square, B cube, क्योंकि फोर तो यहाँ पर है। अब जो भी हमारे ये बी वाली रो है उनकी सबकी ए से मल्टीप्लाई करेंगे, A B, A B square, A B की क्यूब, तो ये सारे हमारे एलिमेंट आ जाएंगे। अब नंबर ऑफ एलिमेंट हमारे फोर में कितने होंगे, फोर इंटू टू यानी कि एट, तो एट कैसे होंगे, one two three four five six seven A, और हम इसे गिनते हैं क्योंकि ये सब तीनों तो हमारे एक ही एलिमेंट है, A square equal to identity equal to B. Similarly यहाँ पर यदि बात करें number of element D three हमारे सिक्स होते हैं, तो वन टू थ्री फोर फाइव, एक तो इसे लिखेंगे फाइव और ये हमारा सिक्स, तो ये, ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये नंबर ऑफ एलिमेंट हमारे आ जाएंगे इस तरीके से, वरना हम टू एन वैल्यू पुट करके डायरेक्ट भी निकाल लेते हैं। अब हमने यही क्यों बनाई, इसकी हमें ज़रूरत क्यों करी इंट्रोड्यूस करने के लिए, इसकी ज़रूरत इस वजह से पड़ी क्योंकि कई बार हमें नंबर ऑफ रिफ्लेक्शन और नंबर ऑफ रोटेशन पूछ लेते हैं कि कितने वैल्यू हमारे रिफ्लेक्शन दिखा रहे हैं और एलिमेंट कितने एलिमेंट हमारे रोटेशन दिखा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि एक तो हमारे ये जो ग्रुप है कौन सा, ये वाला जो हमारी सेकंड रो आ रही है, इसके सारे एलिमेंट हमारे क्या दिखाएंगे, रिफ्लेक्शन दिखाएंगे। और एक इसमें जो ए होता है, सभी में ए पहला एलिमेंट, वो हमारा रिफ्लेक्शन दिखाता है। तो इसमें तीन एलिमेंट हमारे रिफ्लेक्शन दिखाएंगे केवल इसके लिए। और एक, एक और एलिमेंट, एक तो हमारे जो बीच वाली मिडिल रो होती है, इसके सारे एलिमेंट रिफ्लेक्शन दिखाते हैं, रिफ्लेक्शन की बात करें। और जो ए है वो हमेशा रिफ्लेक्शन दिखाएगा। इसके अलावा कुछ केस में हमारा इसके नीचे वाले के जो सेंटर के एलिमेंट होते हैं वो भी हमारे रिफ्लेक्शन दिखाते हैं, पर वो जब दिखाते हैं जब हमारी एन की पा-, एन की वैल्यू क्या हो, इवन हो। यदि हमारी एन की वैल्यू इवन होगी, जैसे बी स्क्वायर यानी कि बी की पावर फोर, तो हमारे सेंटर का एलिमेंट मिलेगा क्या, जैसे बी स्क्वायर हो गया, ये भी हमारा रिफ्लेक्शन दिखाएगा। तो केवल जो थर्ड रो है उसमें जो हमारे वो होते हैं सेंटर के एलिमेंट, एक तो वो रिफ्लेक्शन दिखाते हैं, और बात करें हम एक ही एक ये दिखाएगा, एक ये, ये तीनों दिखाएंगे, तो इसमें चार रिफ्लेक्शन होंगे। हम बात करें इसकी डी टू की, तो इसमें एक तो ये दिखाएगा रिफ्लेक्शन और एक ये दिखाएगा, केवल दो एलिमेंट दिखाएंगे। तो रिफ्लेक्शन इस तरीके से चेक करते हैं। और डी टू में हमारे कितने, यह डी थ्री है, इसमें एलिमेंट कितने होते हैं सिक्स, और इसमें हमारा यदि कितने रिफ्लेक्शन दिखा रहा है, ए, ए बी और ए बी स्क्वायर, ये हमारे रिफ्लेक्शन दिखा है। इसके अलावा जो भी बचे हमारे, हम बात कर ले A square, B cube, B, B square, ये दोनों तो एक ही हैं, ये सारे हमारे क्या दिखाएंगे, रोटेशन। सबसे पहले हम रिफ्लेक्शन सेलेक्ट कर लेंगे। रिफ्लेक्शन कौन से होते हैं, या तो हम मिडिल वाली रो की बात कर लें उसके सारे एलिमेंट, इसमें जो फर्स्ट एलिमेंट होता है वो, या हमारे इसमें सेंट्रल में जो एलिमेंट आता है वो, ये सारे हमारे रिफ्लेक्शन दिखाते हैं। इसके अलावा जो भी बचे हमारे वो सारे रोटेशन दिखाते हैं। हम दोनों के आपस में नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट करके देख भी लेंगे, वो ऑर्डर ऑफ एन के बराबर होने चाहिए। ये तो कॉमन सेंस है, ये हम खुद यूज कर लेंगे। ठीक, अब हम नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट हम बात करेंगे क्या हमारा एक नोट है जिसपे बेसिक हमारे क्वेश्चन आते हैं। Number of a element of order two in D N group, यहाँ पे लिखना भूल गया मैं, इन डी एन ग्रुप, ये सॉरी है स्क्रीन, इन डी एन ग्रुप। ये ऑर्डर टू की यदि बात करें डी एन ग्रुप में किसी में भी नंबर ऑफ एलिमेंट की, तो उसके फॉर्मूला होता है, यदि हमारी डी एन में एन की वैल्यू ओड है तो हमारे number of element of order two N ही हो जाएगा, और यदि हमारे डी एन ग्रुप में एन की वैल्यू क्या है, हमारी इवन है, तो एन प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पे एन प्लस वन ही क्यों आया इवन होने पर, उसकी मेन वजह यही है जो हम लास्ट टॉपिक में देख रहे थे। तो जैसे हमारा यहाँ पर इवन होता है तो यहाँ पर जो सेंटर में एक एलिमेंट और बढ़ जाता है, जिस वजह से सेंटर में एलिमेंट बढ़ने की वजह से, और ये बात सेंटर में एलिमेंट किसका बढ़ता है, रिफ्लेक्शन का बढ़ता है। रिफ्लेक्शन का मतलब हमारा क्या होता है कि इसका सेल्फ इनवर्स एग्जिस्ट करना, और जितने भी हमारे सेल्फ इनवर्स होते हैं उनका ऑर्डर क्या होता है, टू, यानी कि ऑर्डर टू का हमारा एक एलिमेंट यहाँ पर बढ़ जाता है।
तो इस वजह से यदि हमारी एन की वैल्यू यहाँ पर इवन है तो एन प्लस वन एलिमेंट होंगे ऑर्डर टू के, और एन की वैल्यू यदि हमारी ओड है तो हमारी नंबर ऑर्डर टू के हमारे एलिमेंट कितने होंगे, एन होंगे। जैसे हम बात करें डी क्यूब में, डी क्यूब में हमारी क्योंकि एन की वैल्यू ओड है तो ऑर्डर टू के कितने एलिमेंट होंगे हमारे, तीन। और यदि हमारे डी फोर की बात करें, इसमें एन की वैल्यू इवन है तो इसमें एन प्लस वन हो जाएंगे, यानी कि फाइव एलिमेंट हो जाएंगे ऑर्डर टू के। हम बात कर रहे हैं खाली ऑर्डर टू के, ठीक। इस तरीके से हम जज करेंगे। Number of element order के, ऑर्डर के मतलब हमारा टू के अलावा किसी और एलिमेंट आ जाए तो उसके नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होंगे। उसके लिए फर्स्ट कंडीशन क्या है, जो हमारी के है वो सबसे पहले एन को डिवाइड करना चाहिए। जैसे हम डी फोर में number of element order three निकालें तो फोर जो है हमारा थ्री को सबसे पहले डिवाइड ही नहीं करेगा, क्योंकि ये डिवाइड नहीं करेगा तो इसमें जीरो एलिमेंट हो जाएंगे ऑर्डर ऑफ अ थ्री के। और यदि ये हमारा के एन को डिवाइड कर जाए, जैसे कि हम बात करें फोर की, कि ऑर्डर फोर के कितने एलिमेंट होंगे, तो फोर हमारा फोर को डिवाइड कर रहा है, क्योंकि फोर हमारा फोर को डिवाइड कर रहा है तो इसमें number of element order four के क्या हो जाएंगे, फाइव फोर। तो फाइव फोर की वैल्यू निकाल लेंगे जो कि हमारी टू आ जाएगी, तो number of element order four हमारे क्या हो जाएंगे, टू हो जाएंगे। यानी कि यदि हमारा के एन को डिवाइड करे तो फाइव के हो जाता है, यदि के एन को डिवाइड ना करे तो डायरेक्ट जीरो हो जाता है। और order of element order two के लिए हमेशा यही फॉर्मूला होगा, उसमें हमें निकालने की भी जरूरत नहीं है। सिंपली यदि हमारी ओड है तो वैल्यू एन आ जाएगी नंबर ऑफ एलिमेंट, यदि हमारी इवन है तो एन प्लस वन आ जाएगी, ठीक। अब बात करें order of a reflection always two. हाँ, यहाँ पे मैंने नोट में लिखा हुआ है, जो हम पीछे बात भी कर रहे थे कि हमारे रिफ्लेक्शन का जो ऑर्डर होता है हमेशा क्या होता है, टू होता है, ठीक। यहाँ पर हमने कुछ जैसे डी फोर हमने ले लिया, डी फोर में ऑर्डर वन के एलिमेंट कितने होंगे, क्योंकि फोर वन को डिवाइड कर रहा है तो फाइव वन होंगे, यानी कि वन हो जाएगी इसकी वैल्यू, फाइव आइलर फाइव फंक्शन से निकल जाएगा। अब ऑर्डर ऑफ एलिमेंट टू की बात करें तो टू में हमारे टू, क्योंकि टू हमारा ऑर्डर ऑफ टू के एलिमेंट की हमारी वैल्यू इससे निकलेगी एन और एन प्लस वन से, क्योंकि हमारा ये क्या है, एन क्या है, इवन है, तो एन प्लस वन हो जाएगी, यानी order of element order two हमारे क्या हो जाएंगे, फाइव हो जाएंगे। ऑर्डर ऑफ थ्री की बात करें, फोर हमारा थ्री से डिवाइड करते नहीं है, हमने यहाँ पे देखा भी था, जिसके जीरो आ जाएंगे। फोर के हमारे क्योंकि फोर फोर से डिवाइड करता है तो फाइव फोर आ जाएगा। डी थ्री में बात करेंगे हम, वन ऑर्डर का एलिमेंट क्या होगा, क्योंकि वन थ्री को डिवाइड करता है फाइव वन हो जाएगा, यानी कि वन हो जाएगा। ऑर्डर ऑफ टू की बात करेंगे तो टू क्योंकि यहाँ पे एन क्या है, इवन है, वो ओड है सॉरी, तो हमारी इक्वल टू एन हो जाएंगे, यानी कि ऑर्डर ऑफ टू एलिमेंट क्या आ जाएंगे हमारे, थ्री आ जाएंगे, क्योंकि एन यहाँ पे थ्री है। यहाँ पे हमारे यदि इवन होता तो एन प्लस वन हो जाता, कि यानी कि यहाँ पे सिक्स होता हमारा तो सिक्स प्लस वन सेवन हो जाता।
वैल्यू क्या, वजह क्या है हमारी इसकी, क्योंकि सेंटर में जो हमारी थर्ड रो होती है उसमें भी एक एलिमेंट रिफ्लेक्शन का आ जाता है, यानी कि ऑर्डर टू का आ जाता है। अब बात करें ऑर्डर ऑफ अ थ्री का, क्योंकि थ्री थ्री से डिवाइड करता है तो फाइव थ्री हो जाएंगे, इसके फाइव थ्री की वैल्यू इक्वल टू क्या आ जाएगी हमारी, टू आ जाएगी। ये सब हमारे फाइव यूलर फाइव फंक्शन से वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। अब बात करें नेक्स्ट हम के फोर ग्रुप की। हमारे एक क्लिंस फोर ग्रुप होता है। क्लिंस फोर ग्रुप किस तरीके का होता है, जैसे हमने, हमने यू एट ग्रुप देखा था, यूनियन ग्रुप। तो इसमें यदि एक ऐसा ग्रुप हो E A A B E A B A B, इस तरीके का ग्रुप है, या हम यू एट का एग्जाम्पल ले लें, तो हमारा जो क्लिंस फोर ग्रुप होता है उसमें यदि हम बात करें, यह हमारा हमेशा एबलियन होता है यू एट की तरह, पर हाँ ये हमारा साइक्लिक नहीं होता। क्यों? क्योंकि कोई सा भी ग्रुप के एलिमेंट का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर के बराबर नहीं होता। तो ये हम यू एट ग्रुप से हम इसे रिलेट कर देंगे, तो डायरेक्ट हम वहाँ से कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा होता है क्वार्टेरियम ग्रुप। इसके या तो हम इसे क्यू फोर से भी डिनोट कर देते हैं या क्यू एट से भी, तो अदर अदर बुक में अलग अलग दे रखा है, तो आप इसे दोनों क्यू फोर और क्यू एट दोनों को हम क्यूटेरियम ग्रुप पढ़ते हैं। अब इसमें एलिमेंट किस तरीके होते हैं, plus minus one, plus minus I, plus minus J, plus minus K. अब जो ये होता है ये हमारा एबलियन नहीं होता, इसकी वजह क्या होती है, आई और जे की जो आपस में मल्टीप्लाई करें वो जे और आई के बराबर नहीं होते। मतलब इन दोनों एलिमेंट की हम यदि आपस में एबलियन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी देखें तो इन दोनों की कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड ही नहीं करती, तो इस वजह से एबलियन नहीं होता। ठीक, अब बात करें हम इसके साइक्लिक होने की, तो साइक्लिक होने के लिए हर एक ऑर्डर का, हर एक ऑर्डर का हम एलिमेंट चेक कर लेंगे। माइनस वन का ऑर्डर चेक करेंगे तो वो टू आ जाएगा, क्योंकि वन का स्क्वायर हमारी वैल्यू वन आ जाती है। आई के ऑर्डर चेक करेंगे तो आई के स्क्वायर हमारा माइनस वन होता है, तो माइनस वन का भी स्क्वायर करेंगे तो यानी कि आई का ऑर्डर क्या आ जाएगा हमारा फोर आ जाएगा। सिमिलरली जे और के भी हमारा आई की तरह काम करते हैं, तो इनका भी ऑर्डर हमारा फोर आ जाएगा, क्योंकि ऑर्डर हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं क्यू टेन ग्रुप में, एट प्लस माइनस वन, दो ये हो गए, दो चार, दो छः, दो आठ, तो ये हो गए। लेकिन हमारे ऑर्डर सबके चार या उससे कम आ रहे हैं, या आई जे के के तो फोर आए हैं, इसके टू ही आए हैं, यानी कि किसी ग्रुप का ऑर्डर, किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर के बराबर नहीं है, यानी कि ये साइक्लिक ग्रुप नहीं होगा। अब नेक्स्ट हम बात करें external direct, direct product. External direct product की प्रॉपर्टी क्या है, बेसिकली हमारा जी वन और जी टू कोई दो ग्रुप ले, ठीक, और जी वन में एक एलिमेंट ले लें एक्स और जी टू में एक एलिमेंट ले लें वाई, या जी वन में एक एलिमेंट ले लें ए, जी टू में एलिमेंट ले लें बी, तो ये हमारी कौन कौन सी प्रॉपर्टी होल्ड करेगा। G one and G two never be cyclic, ये कभी भी साइक्लिक नहीं होंगे if G one and G two में से कोई एक भी नॉन साइक्लिक हो जाए, यानी कि हमें यदि इन-, इनका एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट करें वो कभी भी हमारा साइक्लिक नहीं होगा यदि जी वन और जी टू में से कोई एक भी हमारा नॉन साइक्लिक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है हमारा, G one and G two both are abelian group, ये हमारे दोनों एबलियन ग्रुप होंगे केवल और केवल कब, जी वन एंड जी टू हमारे एबलियन ग्रुप हो।
मतलब केवल और केवल तो मैं गलत बोल गया, यह हमारा है क्या, जी वन एंड जी टू हमारे एबलियन है, यदि दोनों हमारे एबलियन है तो इनका डायरेक्ट डायरेक्ट प्रोडक्ट है वो भी हमारा एबलियन हो जाता है। यानी कि सिंपल है हमारा साइक्लिक, यदि जी वन और जी टू को हमें साइक्लिक दिखाना है तो इन दोनों का साइक्लिक होना जरूरी है, किसी एक का भी साइक्लिक ना होने से वो हमारा जी वन और जी टू जो का जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है वो साइक्लिक नहीं होगा। और जी वन और जी टू के डायरेक्ट प्रोडक्ट के एबलियन होने के लिए जरूरी है कि जी वन और जी टू दोनों अलग अलग एबलियन हो, इनमें से दोनों में से एक भी नॉन एबलियन हो जाता है तो ये हमारा इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो एबलियन नहीं होगा। तो ये हमारा थर्ड में आ गया, one of them is non abelian then G one और G two also non abelian, ये हमारा भी एबलियन नहीं होगा यदि इन दोनों में से एक भी हो जाता है, दोनों हो गए तो वैसे भी नहीं होगा एक, यानी कि एबलियन और साइक्लिक होने के लिए दोनों का एबलियन जी वन और जी टू का एबलियन और साइक्लिक होना जरूरी है। अब बात करें जो सबसे ज़्यादा इसमें पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है, सॉरी ये वैसे बोलने वाली चीज़ें थी, ये निकल गया, मैं एक बार और पढ़ देता हूँ। जी वन और जी टू हमारे जो इसका डायरेक्ट प्रोडक्ट है जी वन और जी टू से रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारा साइक्लिक जब ही होगा यदि जी वन और जी टू हमारे दोनों साइक्लिक हो। फर्स्ट पॉइंट हमारा ये है। और जी वन और जी टू यदि दोनों हमारे एबलियन होंगे कभी, जब ही हमारा केवल जी वन और जी टू का जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है वो एबलियन होगा। यदि इन दोनों में से एक भी हमारे जी वन और जी टू में से नॉन एबलियन हो जाए तो ये बात पक्की है कि हमारा जी वन और जी टू भी हमारा दोनों का जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है वो नॉन एबलियन हो जाएगा, केवल एक नॉन एबलियन होने की वजह से। और नेक्स्ट हमारा क्या है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, order of a element of G one and G two, कि जी वन और जी टू में ऑर्डर ऑफ एलिमेंट क्या होंगे। जैसे मान लो जी वन में, जी वन में हमारा एक एलिमेंट जो जी वन से बिलोंग कर रहा है हमने ए ले लिया और जी टू से बिलोंग करने वाला बी ले लिया। इन दोनों एलिमेंट का हमने बेसिकली करा क्या, order of A into B निकाला। यदि हमें इन जी वन और जी टू के डायरेक्ट प्रोडक्ट का यदि हमें ऑर्डर निकालना है तो हम सिंपली क्या करेंगे, एलसीएम ऑफ ऑर्डर ए, जो हमारा ऑर्डर ए है जो हमारा जी वन से बिलोंग कर रहा है इसका ऑर्डर निकालेंगे, और जो जी टू से बिलोंग कर रहा है बी इसका ऑर्डर निकालेंगे। इन दोनों के ऑर्डर को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, जो भी हमारा मल्टीप्लाई करके इन दोनों का जो ऑर्डर आया है उसका आपस में हम एलसीएम निकाल लेंगे, मल्टीप्लाई नहीं बोलेंगे हम, ऑर्डर ऑफ ए और ऑर्डर ऑफ बी का आपस में एलसीएम लेंगे, जो भी इसका एलसीएम आएगा वो क्या आ जाएगा, order of element of G one cross G two, यानी कि इनके डायरेक्ट प्रोडक्ट का ऑर्डर आ जाएगा। सिंपली हमें करना क्या है, ए का हम बिलोंग करेंगे जी वन से, बी को हम बिलोंग करेंगे जी टू से, तो हम ऑर्डर ऑफ ए निकालेंगे जी वन के ऑर्डर के लिए, ऑर्डर ऑफ बी निकालेंगे जी टू ऑर्डर के लिए। इन दोनों का ऑर्डर निकालने के लिए, इन दोनों के डायरेक्ट प्रोडक्ट का ऑर्डर निकालने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, ऑर्डर ऑफ ए जो आया और ऑर्डर ऑफ जी बी जो आया, इन दोनों का आपस में एलसीएम निकालेंगे, जो वो उसका एलसीएम आएगा वो order of G one cross G two हमारा आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इसे करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे हम परमुटेशन ग्रुप के बारे में, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, have a nice day.